हेलो स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास 11 चेप्टर 12 है चेप्टर 12 की हमारी तीन एक्सरसाइज थी जो कंप्लेट हो चुकी है आज हम पढ़ेंगे मिस्लैनियस एक्सरसाइज मिस्लैनियस एक्सरसाइज कोशे नमबर फर्स्ट थी वर्टेसेज और फिप पैरलोग्राम एक पैरलोग्राम है उसके तीन वर्टेसेज हैं A, B, C, D, R, एक पैरलोग्राम के 3 vertices दे रखे हैं, A, B, C, D एक पैरलोग्राम है, जिसके vertices A, B और C गीवन है, find the coordinate of the 4th vertex, जो 4th vertex आपके पास D है, उसका में वर्टेक्स से निकालना, इसके coordinate से निकालने है, आप देखो कैसे निकालनेंगे, 3 vertices of a पैरलोग्राम, A, B, C, D, R, गी इसके coordinates मान ली हमने, X, Y, Z, अब we know that हमें पता है कि diagonals of a पैरलोग्राम, एक पैरलोग्राम के जो diagonals हैं, वो bisect करते हैं एक दूसरे को, अगर वो एक दूसरे को bisect करते हैं, तो it means दोन्नों का mid equal होगा, तो क्या लिखेंगे, midpoint of A, C is equal to midpoint of A, B, D लिखेंगे, क्योंकि midpoint वो X3, 3 minus 1 by 2 आजेगा, minus 1 plus 1 by 2 और 2 plus 2 by 2, is equal to, अब B और D का B हमारे पास क्या है, 1 और यह हमारे पास यह है, 1 plus X plus 1 by 2, Y plus 2 by 2, और Z minus 4 by 2, यह आगे हमारे पास हैं, अब दोनों का equal रखेंगे, 3 minus 1, 2, 2 by 2, 1 आजेगा, यह 0, 0 by 2, 0, 2 plus 2, 4, 4 by 2, 2, is equal to X plus 1 by 2, Y plus 2 by 2, और Z minus 4 by 2, यह equation आगे, 1st को 1st के equal रखेंगे, 2nd को 2nd के और 3rd को 3rd के equal, X plus 1 by 2 is equal to 1, हो जाएगा, by comparing X is equal to 2, और plus को उदर लेके गए, minus हो गया, तो X की value क्या आए, 1, फिर दूसरा है, Y plus 2 by 2 is equal to 0, Y plus 2 is equal to इदर आए, 0 हो जाएगा, Y की value क्या आजाएगी, minus 2, 3rd हमार पास है, Z minus 4 by 2, 2, 2 जाएगा, 4 आजाएगा, minus 4 को इदर लेके आए, प्लस हो गया, तो Z की value 8 आगई, अब X, Y, Z, 3 की value आगई, तो क्या आजाएगा, coordinate of the fourth vertex are, 1 minus 2 और 8, next हमार पास question number 2, find the length of the medians of the triangles with vertices A, B and C, हमें क्या निकालने है, length of the median of the triangles है, एक triangles के अंदर जो हमने median draw कर रखे हैं, उसके vertices के length निकालने हैं, हमें ये length क्या है, अब A, B, C हमें coordinate दे रखे हैं, let, हमने मान लिया है, A, D, B, E and C, F भी the medians of the given triangle, ये जो हमें triangle दे रखे हैं, इसके medians क्या है, A, D, B, E और C, F, Since A, D is the median, A, D हमारे पास क्या है, इसका median है, D इसका क्या है, is the midpoint of BC, और D हमारे पास क्या है, इसका midpoint है किसका BC का अगर इसका midpoint है तो क्या करदेंगे हम B plus C by 2 कर देंगे B plus C by 2 कर देंगे तो 0 plus 6 by 2 4 plus 0 by 2 और 0 plus 0 by 2 D coordinate हमारे पास आया 3, 2 और 0 फिर हम निकाल लेंगे AD इसी तरह ऐसे E निकाल देंगे F निकाल देंगे कैसे यह हमारे पास दे रखी है A, B, C हमारे पास एक चैनल दे रखी है A, B, C अब यहां से जब हमने median ड्रो किया यह आजेगा और इधर से F और इधर से आपके पास B, E आ गया हमारे पास C, A median है तो median के लिए हमने क्या किया B, C का mid क्या है D आया तो वो हमने points निकाल दिया, दूसरा हमारे पास क्या है, a, b, अब a, d निकालने के लिए हमने क्या किया, a से d की जो length निकालने है, वो कैसे निकालनेंगे, a, d की length निकालने का distance formula अपलाई करें, x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square plus z2 minus z1 square और पूरे का square root, तो क्या आजेगा, 0 minus 3 square plus 0 minus 2 square plus 6 minus 0 का square, अब 3 का square, 9 आजेगा, 2 का square, 4 और 6 का square, 36, 36 plus 4, 40, 40 plus 9, 49, 49, किसका होता है, 7 का, से अब दूसरा हमारे पास क्या आजेगा, be है, वो median है, किसका, be हमारे पास एक median है, e हमारे पास क्या है, midpoint है, किसका, ac का, तो e हमने निकाल दिया, ac का midpoint, a के coordinate और c के coordinate, x1 plus x3, और y1 plus y3, और z1 by z3, और pi2 कर देंगे, तो क्या आजेगा, 0 plus 6 by 2, 0 plus 0 by 2, 6 plus 0 by 2, यह 6 by 2, 3 आजेगा, यह 0 आजेगा, और 6 by 2, 3, be निकालने, अब be निकालने के लिए, हमारे पास क्या आजेगा, वही formula distance, formula distance, formula use कर दिया, 3 minus 0 square, plus 0 minus 4 square, plus 3 minus 0 square, अब 3 का square 9, 4 का square 16, और 3 का square 9, सभी को plus कर देंगे, root 34, थर्ड हमारे पास क्या आजेगा, f आजेगा, अब हमारे पास cf एक median है, और f है, वो क्या है, हमारे पास ab का, midpoint है, ab का midpoint निकालने, कैसे coordinate of f, f के coordinate क्या आएंगे, 0 plus 0 by 2, इन दोनों के coordinates का, 0 plus 4 by 2, 6 plus 0 by 2, अब 0 by 2, 0 आजेगा, 4 by 2, 2 और 6 by 2, 3, यह हमारे पास f के coordinates आगे, length निकालनेंगे, cf की, cf की length हमारे पास आजेगे, 6 minus 0 square, plus 0 minus 2 square, plus 0 minus 3 square, 6 square, 36, 2 का square, 4 और 3 का square, 9, 36 plus 4, 40, 40 plus 9, 49, आजेगा, 7, तो length of median of triangle, triangle ABC के जो median से उनकी length के आएगी, 7 root 34, और 7, next है हमारे पास question number 3, if the origin is the centroid of the triangle, P क्या हूँ, R, P क्या हूँ, R हमारे पास एक triangle है, और उसका जो origin है, वो उसका क्या है, centroid, P क्या हूँ, R, P क्या हूँ, और R, तीनो points दे रहे रहे, then find the value of ABC, ABC की value, find करेंगे, ABC की value find करेंगे, तो देखो कैसे निकालनेंगे, इनके points में, it is known that the coordinates of the centroid of the triangle, centroid of the triangle हमारे पास क्या आएगा, इसके vertices दे रहे हैं, X1, Y1, Z1, X2, Y2, Z2, X3, Y3, Z3, और अगर हमें इसका centroid निकालने हैं, तो centroid निकालने का formula क्या है, तीनों के first का sum, X1 plus X2 plus X3 by 3, Y1 plus Y2 plus Y3 by 3, और Z1 plus Z2 plus Z3 by 3, मैंने introduction में भी बताया था आपको ये, coordinates of the centroid, अब centroid निकालो, सभी का 2A minus 4 plus 8 by 3 आजेगा, second क्या है, 2 plus 3B plus 14 by 3, और 6 minus 10 plus 2C by 3, अब 2A, 8 में से 4 जाएगा, 4, 2A plus 4 by 3, second आजेगा, 14 plus 2, 16, 16 plus 3B by 3, और 10 minus 6 कर देंगे, minus 4 plus 2C by 3, अब देखो, origin दे रखा है, इनोंने बोल रुका है, इसका centroid क्या है, origin है, तो point क्या होंगे, 00, it is given that origin is the centroid of triangle, P क्या हुआ है, तो points क्या हैंगे, 00, first cause 0 क्या, इक्वल, second भी और third भी, 2A plus 4 by 3 is equal to 0, इधर लेकिया है, 0 होजेगा, 2A plus 4 is equal to 0, A is equal to minus 4 by 2, A की वैल्यों हमारे पास हाई, minus 2, इसी तरह second है, 3B plus 16 by 3 is equal to 0, अब इधर से 0 होजेगा, 3B plus 16 is equal to 0, 3B is equal to minus 16, B is equal to minus 16 by 3, third हमारे पास है, 2C minus 4 by 3, इसको इधर लेकिया है, 0 होजेगा, 2C minus 4 is equal to 0, 2C is equal to 4, और C is equal to 2, अब हमारे पास ABC की वैल्यों क्या है, A की minus 2, B की minus 16, और C की वैल्यों 2, next है, question number 4, find the coordinates of a point on y-axis, y-axis पर हमारे पास coordinates निकालने हैं, मिकस के वी 4, at a distance of 5 root 2, जिसके distance 5 root 2 है, from the point P, P point C, अब हमारे पास देखो, if a point on y-axis, y-axis पर एक point दे रखा है, point हमारे पास y-axis पर है, coordinates निकालने, then x coordinate and z coordinate of the point R, 0, अगर y-axis पर है, तो x और z के coordinates हमों क्या होंगे, 0 होंगे, तो A हमने एक point मान लिया, जिसके 0, B, 0, यह हमारे पास किसका y-axis का point मान लिया, B हमने, B the points on the y-axis at a distance, of किस distance पर 5 root 2 है, 2 distance पर, और एक point क्या है, उसका P, अब A से P के distance कितनी है, 5 root 2, A P is equal to 5 root 2, A P का square कर देंगे, क्या हाजेगा, 50 हाजेगा, इसका 5 का square 25, और इसका root cancel, जा 25 तो जा 50, अब A P का, A P का square निकाल लेंगे, उपर root है, root के उपर square लगाएंगे, cancel हो जाएगा, तो A P कैसे निकाल लेंगे, 3 minus 0 का square, minus 2 minus B का square, और plus 5 minus 0, square is equal to 50, 3 का square 9, इसका A minus B का all square, minus 2 का square plus 4, B square और plus 4B, 5 का square 25 is equal to 50, अब या आजेगा, B square plus 4, B plus, सब B को plus कर देंगे, 38 minus 50 is equal to 0, B square plus 4B, इसमें से minus क्या, minus 12 is equal to 0, B square, अब factor बना देंगे, 6 or 2, B square plus 6, B minus 2, B minus 12 is equal to 0, B common लेंगे, B plus 6, इसमें से minus 2, common B plus 6, और factor आजेंगे, B plus 6, B minus 2 is equal to 0, first को equal 0, रखेंगे, minus 6 आएगा, second को रखेंगे, 2 आएगा, तो points हमारे पास क्या आएँगे, 0, 2, 0, और 0, minus 6, 0, B की दोनों value अप्लाई कर दी, हमने, यह हमारे पास इसके coordinates हैं, next है question number 5, X coordinate पर for lie on the line segment, joining the points P and Q, P और Q हमारे पास दो points है, जिनको join करने से मिला है, find the coordinate of the point, उस point का coordinate निकालू, देखो, the coordinates of a points, P and Q are given, P और Q के coordinates से रखें, R हमारे पास एक point है, जो divide करता है, line segment को, P क्या हूँ, in the ratio, K ratio 1, जो K ratio 1 में उसको divide करता है, by section formula, the coordinate of the R, अब R का हम निकालेंगे, section formula से, section formula से हमारे पास क्या था, section formula हमने apply कर दिया, coordinate section formula हमारे पास क्या था, M1, X2 plus M2, X1 by M1 plus M2, यह हमारे पास formula था, M1 हमारे पास K है, M2 हमारे पास 1 है, तो अब क्या कर देंगे, K into 8 आजेगा, K into 8 plus 2 by 1, 2 multiply 1 हो जेगा, by K plus 1, दूसरा हमारे पास क्या आजेगा, K और multiply किसे कर देंगे, 0 से कर देंगे, और minus 3 की और 1 के multiply, minus 3 by K plus 1 आजेगा, और third हमारे पास क्या आजेगा, 10 multiply K plus 4 by K plus 1, अब यह क्या आजेगा, 8 K plus 2 by K plus 1, minus 3 by K plus 1, और third हमारे पास क्या है, 10 K plus 4 by K plus 1, अब हमारे पास given क्या है, कि X coordinate of point R is 4, कि जो point हमारे पास दे रखा है, R, उस पर X coordinate की value क्या है, 4, तो X coordinate हमारे पास यह है, फॉस्ट वाला, इसको is equal to 4 रख देंगे, 8 K plus 2 by K plus 1 is equal to 4, cross multiply कर दिया, 8 K plus 2, 4 K plus 4 आजेगा, इसको इदर लेकिया, 8 K minus 4, K is equal to 4 minus 2, 4 K is equal to 2, K की value हमारे पास 1 by 2, अब K की value 1 by 2 आगे, तो इसके अंदर apply कर देंगे, यह तो हमारे पास दे रखा है, 4 है, second में हमने apply किया, minus 3 by 1 plus 1 by 2, और the last हमारे पास 10, K की value 1 by 2 plus 4 आजेगा, और 1 by 2 plus 1, अब इसको solve करेंगे 4, और यह क्या आजेगा, 2 अंजा 2, 3 by 2, 3 से 3 cancel क्या आजेगा, minus 2, इदर हमारे पास 2 से cancel होके, 5 आजेगा, 5 plus 4, 9, 9 है और नीचे 3 by 2, 2 by 3, 3, 3, 3, 9, 3, 2, 6 आजेगा, यह हमारे पास R के coordinates है, next हमारे पास question number 6, if A and B be the points, A और B हमारे पास 2 points है, find the equation of the set of the points, equation निकालनी हमें इसके points की, such that P A square plus P B square is equal to K square, where K is a constant, K हमारे पास कोई constant है, दिखो कैसे, the coordinates of the points A and B are given, A और B के coordinates हमारे पास given है, let the coordinates of the point P, हमने P के coordinates मान लिए X, Y, Z, on using distance formula, distance formula का use करेंगे, पहले P A square निकाल लेंगे, P B square, और फिर equal रख देंगे K square के, देखो P A square, P A square हमारे पास क्या आजेगा, A हमारे पास point दे रखे हैं, 3, 4, 5, और B हमारे पास point दे रखे हैं, minus 1, 3, P, और minus 7, और P हमारे पास point है, X, Y, Z, अब देखो, X minus 3 का square plus Y, minus 4 square plus Z, minus 5 square, square से root cancel हो जाएगा, अब ये इसका square open करेंगे, A square A plus B square minus 2 A bी से, X square 3 का square plus 9 minus 6X, Y square plus 4 का square 16 minus 8Y, Z square plus 25 minus 10Z, अब X square plus Y square plus Z square minus 6X minus 8Y minus 10Z, और इदर से 9 plus 16, 25 plus 25, 15, दूसरा मारे पास कहा, PB square, PB square फिर डिस्टेंस फोर्मिला लगाएंगे, X minus minus plus हो जाएगा, X plus 1 का square, plus Y minus 3 square plus Z plus 7 square, square open करेंगे, X square plus 2X plus 1, Y square plus 9 minus 6Y, 6Y और Z square plus 49 plus 14Z, अब इसको सेक्वेंस में रखेंगे, X square plus Y square plus Z square, plus 2X minus 6Y plus 14Z, और सभी को प्लस करेंगे, तो क्या आजएगा 59, यह मारे पास आ गया PB square, अब एक्वेशन हमें दे रखेंगे, इसमें पुट करेंगे, X PA square plus PB square is equal to K square, अब PA square अमारे पास यह है, plus PB square, PA square plus PB square is equal to K square रख दिया, अब X square X square, 2X square Y square plus Y square, 2Y square, Z square plus Z square, 2Z square, minus 6X plus 2X, minus 4X आएगा, minus 8Y plus 14, 14 में सेट जाएगा, अमारे पास 6 आ जाएगे, ZT रख दिया, minus 14Y, 8 और 6, 14 आजएगा, minus 10Z है, और plus 14, 14 में से 10 जाएगा, plus 4Z, 50 plus 59, 109 is equal to K square, अब इस पूरे में से 2 common ले लेंगे, और 109 को इस दर लेके आए, K square minus 109, इसमें से हमने 2 common ले लिया, 2 भारा जाएगा, X square plus Y square plus Z, square minus 2X, minus 7Y plus 2Z is equal to K square minus 109, 2 को इस दर लेके आएगे, divide में आएगा, तो क्या आएगा, X square plus Y square plus Z, square minus 2X, minus 7Y plus 2Z is equal to K square minus 109 by 2, यह हमारे पास इसकी equation आएगे, ओके, यह हमारे थी, miscellaneous exercise, chapter 12 की, ओके, थेंक्यू,